तो निकाय चुनाव को लेकर अपनी तयारियों को समाजवादी पार्टी मजबूत कर रही है आज सपा मुख्याले अखिले इश्यादा पहुंचेंगे शिर्फपाल यादव भी पहुंच सकते हैं ये जानकारी भी मिल रही है तीन दन से लखनाव में ही मौझूद है साथी सा जो दावेदार हैं उनके आवेदन को शिर्फपाल यादव स्वीकार कर रही है अब क्या रण्नीती निकाय को लेकर बनती है ये देखने वाली बात होगी दूसरी तरफ शिर्फपाल पर सस्पेंस अभी बरकरार है क्या पद मिलता है क्या राश्प्य राजुनीती में लगातार तीन दिन से शिवपाल यादव लखनव में ही मौझूद है और जो दावेदार है निकाय चुनाव के उनके आवेदन को स्वीकार कर रहे हैं अब आज जब मुलाकात होगी अखिले इश्यादव और शिफ्ट इन्हें देखिए घर से ही सोप मेनफेक्चरिंग करते हैं और महीने का एक लाग कमाती हैं आप भी सोप मेनफेक्चरिंग करना चाहते हो इनसे सीखना है तो फ्रीडम आप को अभी डाउनलोड कीजिए पाल्यादव की तो मन्थन भी होगा और मन्थन के बाद त्यारियों को मजबूती दी जाएगी बड़ी बेटकाट सपा कार्याले पर होनी है जिसके अध्यक्षता अखिले इश्यादव करेंगे निकाच चुनाव की तारिकों का एलान अभी नहीं हुआ है लेकिन इसे लेकर सूबे की सियासी पारा जरूर गर्थ है मैंपूरी के करहल पहुंचे सपा की रास्ट्री अध्यक्ष अखिले इश्यादव ने कहा कि मर्माने धंग से निकाच चुनाव की आरक्षन को तैकिया गया है उन्होंने कहा कि अधिकारों और कुछ मंतरियों ने सत्था का दो रूपियों कर आरक्षन की सूची तयाग की है अखिले इश्यादव ने तंज कस्ते हुए कहा कि प्रदीश में डेंगू वहीं फैल रहा है जहां भाजपा की मेयर और चेर्मैन है उन्होंने कहा कि शेहरों के सीमा के अंदर जानवर नहीं होने चाहिए लेकिन सड़कों पर सांड घूम रहे हैं उन्होंने दावा किया कि मैनपूरी की जनता ने सपा को नई उर्जा दी है और 2024 का किला भी अफ़ते होने वाला है तो 2024 को लेकर अपनी तयारी को वो मजबूत करेंगे इसका संदेश दे चुके है साथी साथ भाजपा पर भी निशाना उन्होंने साधा है अखिलेश का निकाय आरक्षण पर सवाल क्या है वो आपको बताते हैं अखिलेश यादव का यूपी सरकार पर हमला अखिलेश यादव का कैना है कि मन्माने ढंग से निकाय चुनाव का आरक्षण यूपी में डेंगु वही पर फैल रहा है जहां भाजपा के चेयर्मेन है डेंगु वही पर फैल रहा है साथी साथ कुले में जिस तरीके से जानवर घूमते उसको लेकर भी अखलीश जादव ने सवाल खड़े किये है क्या कुछ कहा है एक बार सुनिया आरच्षण में भीदवाव हुआ है कुछ अधिकारियों की मनमानी और कुछ सीमित मंत्रियों ने मनमानी करकर के आरच्षण वरस्ता लागू की थी हर जिने में भीदवाव देखेंगे पिश्रों को जितना मिलना चीद उन्हें नहीं मिला जो सेसी समाज को नहीं मिला जाने कितने रूप में भीदवाव किया अपने लोगों को खुछ किनने के लिए यह सरकार ने भीदवाव किया और नगर दिकाई से सरकार भाग रही है क्यों देंगू वहीं फैला है जहां भारती जंता पार्टी के चेर्मेन है देंगू की बीमारी, मच्छर, गंदगी, पूरा वहीं पर है जहां पर भारती जंता पार्टी के चेर्मेन है या नगरपालिका के अदेश हैं या मियर है आप देख लिए गोवर पड़ा हुआ है अरजी ने इन्हें देखिए घर से ही सोप मैनफेक्चरिंग करते हैं और महीने का एक लाग कमाती हैं आप भी सोप मैनफेक्चरिंग करना चाहते हो इनसे सीखना है तो Freedom Map को अभी डाउनलोड कीजिए